दोस्तो जब हम वर्ड मैप को देखते हैं तो हैरानी होती है वैसा ही जब हम अपने भारत को देखते हैं हमारे दिमाग में कोश्चन उड़ता है कि सबसे पहले मैप कब किसने और कैसे बनाया होगा दोस्तो हिकाटेस ने 25 साल पहले वर्ड मैप में भारत को दर्शाया था और इन्हें Father of Geography भी कहा जाता है और इसके बाद Erotosthenes ने 23 साल पहले एक मांचितर बनाया जिसमें भारत को दिखाया गया था और इसके बाद सिकंदर के कहने पर टॉलमी ने 1900 साल पहले भारत को मांचितर में इस तरह से दिखाया था इसके बाद अबराहम और टेलियस ने 1527 में पहला Modern Atlas बनाया जिसमें भारत को और अच्छे से दिखाया गया था इस सब के बाद East India Company ने बिलियम लेंटन से 1802 में इंडिया का सर्वे करवा के एक मांचितर बन बाया था और इस तरह से हम जो मांचितर आज देखते हैं वो त्यार हुआ ऐसे ही इंटरस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें